सावेर में हुए कॉंग्रिस के आयोजन की बाद भाजपा ने कॉंग्रिस नीताओं पर कई तरह क्या रूप लगा है और कहा है कि पूर्व राश्रुपती का निधन हुआ है और कॉंग्रिस खुशिया मना रही है सावेर नगर में आज कॉंग्रिस ने केंदरिय चनाफ कारिले का शुभारंब किया जिसमें हजारों की तादाद में ग्रामीन जन वह कॉंग्रिस कारीकरता पहुंचे तो भाजपा की सावेर मंडल के अध्यक्ष सुमेर सें सोलंकी ने कॉंग्रिस पर निशाना साधा और कहा कि पूर्वराश्पती प्रणव मुखरजी के निधन के बाद जहां बीजेपी शोक मना रही है और निश्वरधांजली दे रही है तो वहीं कॉंग्रिस हजारों की संक कि आमें लोगों को लेकर खुश्या मना रही है वहीं सुमेर सें सोलंकी ने कॉंग्रिस को जम कर आड़े हातों लिया और बीजेपी की जीत की बात कही आज राजनीती चीडर में दल की बात नहीं पूरे देश में पूरे विश्व में जो एक छती हुई है हमारे पूर वर राष्टबती दादा पढ़नाव मुकर जी की आज कांग्रिस को सरमान अची कि एसे व्यक्तित वो जो जिस दल से वो आते थे उस दल के लोग आज उस्सा मना रहे हैं आप भी सब मेडिया के लोग वहां थे आप कोई मालूम है कि आज उनने बड़े उस्सा के रूप में अपने कारी लेका पूजन करा उनने रूप सवरूप वलोग दिया वाकि वो उसमें उस्सा और कित्ते वो उनमें वो था खूसी थी यह से और हमारे भारती जनता पाटी संशकारो और संशक्रति वाली पाटी है दल से नहीं व्यक्तित्व से हम लोगे उनके व्यक्तित्व के धनिते वह अज्ज पूरे हमारा बी कारी कम था उजले निए ना मा नर्बदा जी का मसंत समाज भारती जनता पाटी पूरा बागि हमारे संगाथन देश के,ंगाथन ने तेकरा कि उनके चले जाने से कोई भी पाटी का कारी का म्लड़ा होता बाइस आज अब क्या कहेंगे किस तरह की तायानिया चल रही है अभी चुनाओ को लेकर भारती जंता पाटी對啊 यहां संगठन चुनाव लड़ता है संगठन और यहां के छोटा से चोटा कारी करता है आप देख रहों कि यहां सिंद्या जी और पूरे देश के नेताओं के जरुबत नहीं का आपका जाटा चोटा कारी करता आपको चुनाँ भरा के भेज देगा कि कि